इन्वेस्टमेंट करते वक्त निवेशकों के मन में पहला सवाल यही होता है कि आखिर किसमें निवेश किया जाए कि अच्छा रिटर्न प्राप्त किया जा सके। आइए जानते हैं कुछ हाई रिटर्न इन्वेस्टमेंट के बारे में। शेयर्स और स्टॉक्स में निवेश का अर्थ है कि आप इक्विटी असेट्स क्लास से सीधे जुड़ रहे हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या फिर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज से जुड़े शेयरों में पैसा लगाने का मतलब सेकेंडरी मार्केट से है। यदि आप इनमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको किसी ब्रोकरेज हाउस के साथ demat account खुलवाना होगा। यदि आप किसी बड़े रिस्क से बचना चाहते हैं तो यह जरूरी है कि स्टॉक्स में सीधे निवेश करने की बजाय अलग-अलग सेक्टर्स में पूंजी को देखते हुए पैसा लगाएं। फिलहाल कुछ वर्षों में सेंसेक्स में रिटर्न का औसत एक से तीन और पाँच साल के अनुसार क्रमशः तेरह, आठ और बारह दशमलव पाँच परसेंट रहा है। अन्य इन्वेस्टमेंट्स के मुकाबले रियल एस्टेट की कीमतों में अस्थिरता बहुत ज्यादा नहीं रहती। सबसे अच्छी बात यह है कि महंगाई के मुकाबले इसकी कीमत अच्छी खासी बढ़ जाती है, यानी इसमें निवेश घाटे का सौदा नहीं हो सकता। निवेश करने के लिहाज से ये अच्छा विकल्प हो सकता है। मार्केट में ज्यादा रिस्क और ज्यादा रिटर्न देने वाले निवेश के ढेरों विकल्प मौजूद हैं। हालांकि लोग ऐसे ऑप्शंस चुनते हैं जो आपके पैसों को सुरक्षित रखने के साथ ही टैक्स बचाने में मदद करते हैं। यदि आप इक्विटी में निवेश करने में सहज नहीं हैं तो नजदीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर कई विकल्पों को देख सकते हैं।